हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Starer पर। और आज के दिन हम लोग शुरू करने जा रहे हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की कॉमिक सातवां घोड़ा का भाग दूसरा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तुम कल्पना को मस्तिष्क में पुकारो, वो तुम्हारे सामने होगी। अब मुझसे तभी मिलना जब तुम्हारे पास हो सूरज का SATVAN GHODA। <laughs> कल्पना जी कृपया आवे। बांकेलाल मैं आ गई। <laughs> बताओ बांकेलाल, मेरा विचार क्यों किया? <laughs> सूर्य का SATVAN GHODA लाने के लिए मुझे राहु तक केवल तुम ही पहुंचा सकती हो, ऐसा कविराज का कहना है। ओ, सूर्य तो मेरा शत्रु है। सृष्टि के आरंभ में सूर्य के रथ में सात घोड़े नहीं होते थे। हे अश्वो, अपनी गति और तीव्र करो। आठ पहरों में मुझे पृथ्वी की एक परिक्रमा पूर्ण करनी होती है, अन्यथा दिन रात का संतुलन बिगड़ जाएगा। <laughs> बहू चक्कर पूर्ण करने के चक्कर में सूर्यदेव एवं घोड़े बुरी तरह से थककर चूर हो जाते थे। आह सूर्यदेव, थोड़े विश्राम की आवश्यकता है। वायु वेग के कारण हमारे खुर भी घिस गए हैं। बहू जैसे जैसे सृष्टि का विस्तार हो रहा था, वैसे वैसे ही मेरा कार्यभार भी बढ़ रहा था। जनसंख्या के बढ़ने पर ज़्यादा लोग सोचने लगे, उनकी कल्पनाएं भी बढ़ रही है, क्योंकि कुछ कल्पना कर रहे हैं, कोई कुछ। मुझे शीघ्र ही उनके पास पहुंचने के लिए तीव्र रफ्तार घोड़े की आवश्यकता होती थी। <laughs> लोगों की सोचों, विचारों एवं कल्पनाओं को उनके गंतव्यों तक पहुंचाने के लिए मुझे उन्हें तीव्रतम घोड़े देने पड़ते थे। <laughs> हे ब्रह्मा जी, मेरे घोड़ों पर सवार होकर ही कोई भी प्राणी अपनी सोचों व कल्पनाओं को निर्णय के मुकाम तक पहुंचा पाता है। कृपया मुझे तीव्र से तीव्रतम अश्व प्रदान करें। <laughs> लो, सूर्यदेव भी आ गए, पहले उनकी भी सुन लो। <laughs> हे ब्रह्मा, तीन अश्वों के रथ से पृथ्वी की पूर्ण परिक्रमा संभव नहीं हो पाती, मुझे और अश्व चाहिए। ब्रह्मा जी ने हमें अश्वलोक में भेजा। ये सब एक से बढ़कर एक अश्व शक्ति से संपन्न दिव्य घोड़े हैं, जो चाहिए छाट लो। हिनन! सूर्यदेव की दृष्टि इन्हीं चार शक्तिशाली अश्वों पर है। सूर्यदेव की दृष्टि इन्हीं चार शक्तिशाली अश्वों पर ही है। सूर्यदेव अश्वों की ओर बढ़ ही रहे थे कि ठहरिए सूर्यदेव, एक कहावत है कि स्त्री प्रथम। <laughs> कृपया पहले अश्व मुझे चुनने दें। <laughs> हे अश्वदेव, यदि मैंने अधिक विलंब किया तो पृथ्वी का परिक्रमा अधूरी छूट जाएगी और आपको ब्रह्मा जी के कोप का भाजन बनना होगा। अश्व चुनने का अधिकार सर्वप्रथम मुझे दें। ठहरो पुत्री कल्पना, मैं सर्वप्रथम सूर्यदेव को अश्व चुनने का अधिकार देता हूँ। किंतु सूर्यदेव ने उन घोड़ों को रथ में जोत दिया। अप्पा हुण चलदे पे हेंगे आ। <laughs> मुझे केवल ये चार अश्व चाहिए। <laughs> शेष अश्वों को तुम ले लो कल्पना। <laughs> सूर्यदेव ने छल से चारों सर्वशक्तिमान अश्व स्वयं ले लिए और मरियल घोड़े मेरे लिए छोड़ दिए। गुर्र! वक्त आने पर सबक सिखाऊँगी। गुर्र! तब कल्पना ने बाकेलाल को दिया हुआ शानदार घोड़ा। बाकेलाल, मेरे पास सबसे अच्छा यही घोड़ा है, इसका नाम है मंजू। <laughs> ये मन की गति से दौड़ता है, ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे। <laughs> चल मंजू, राहु के पास। <laughs> ओ, मंजू मुझे राहु के पास भी ले आया। <laughs> कौन है रे तू बोधी वाले, राहु ग्रह पर क्यों आया है? मैं बाकेलाल हूँ, मुझे सूर्य का सातवां घोड़ा चाहिए जो आपकी मदद के बिना मुझे नहीं मिल सकता। बहू, क्या तू सूरज का सातवां घोड़ा प्राप्त करने आया है? बांकेलाल, सूर्य मेरा शत्रु है, मैं उसके प्रकाश को धूमिल कर देना चाहता हूँ। उसे ग्रहण लगाकर मैं ऐसा कर सकता हूँ, किंतु मुझे ये शाप मिला हुआ है कि मैं स्वयं अपनी इच्छा से उसे ग्रहण नहीं लगा सकता। अमावस्या या पूर्णिमा पर जब कभी सूर्य मेरी राह में आ जाता है तो ही उस पर मेरी छाया पड़ती है, किंतु उसका प्रभाव आशंकी हो आशंकी होता है। मैं तो उसे हमेशा काली माँ से भर भरा देखना चाहता हूँ। गुर्र! बांकेलाल, मैं स्वयं अपनी इच्छा से उसे ग्रहण नहीं लगा सकता, किंतु दूसरे किसी की इच्छा से मैं यह कार्य कर सकता हूँ। मेरी इच्छा से तुम सूरज को ग्रहण तो लगा दोगे, किंतु उसका क्या लाभ होगा? सूर्य अपनी गति के कारण तुम्हारे प्रभाव से निकल जाएगा। <laughs> हाँ, ऐसा तो संभव है। यदि यदि तुम मेरी योजना के अनुसार कार्य करोगे तो तुम्हें भी सफलता मिलेगी और मुझे भी सूरज का सातवां घोड़ा प्राप्त होगा। <laughs> मुझे क्या करना होगा? मैं सूर्य के पास जा रहा हूँ। मेरे सूर्य के निकट पहुँचते ही तुम सूर्य को ग्रहण लगा देना, जिससे उसकी शक्ति प्रभावित होगी, जिसका लाभ उठाकर मैं सूरज के रथ से सातवां घोड़ा खोल दूँगा। <laughs> इतना बताकर बांकेलाल ने मंजू को सूरज तक पहुँचने का आदेश दे दिया। मैं तो मन की गति से चलता हूँ, मुझे सूर्य तक पहुँचने का आदेश देते ही तुम स्वयं को सूर्य के निकट पाओगे। अरे ये कौन है? इसने तो कारू का कंबल लपेटा हुआ है। तभी सूर्य को काली माँ ने ढांप लिया। ये राहु की काली माँ है, वो मुझे ग्रहण लगा रहा है। हुण आपा दा की हूँ बहू। बांकेलाल ने तुरंत थाम ली सूरज के सातवें घोड़े की लगाम। मेरी लगाम जिसके हाथ में होती है वही मेरा स्वामी होता है। हिनन, आ गई सातवें घोड़े की लगाम मेरे हाथ में। मंजू चल निकल ले अब। <laughs> नहीं, ऐसा मत करो। अरे ठहरो, तुम सब कहाँ जा रहे हो? वो हमारा लंगोटिया मित्र है।
वो भी चले गए अपने मित्र के पास। आहा सूर्यदेव, अब तुम मेरे चंगुल से नहीं निकल सकते। हे हे। बांकेलाल कल्पना के पास आ पहुँचा। मैं सूरज का SATVAN GHODA ले आया। तो फिर वादे के अनुसार SATVAN GHODA मुझे दे दो और मन का घोड़ा मंजू वापस मेरे सुपुर्द कर दो। <laughs> अरे कविराज, आप भी यहीं पर आ गए। बांकेलाल ने मंजू कल्पना को और SATVAN GHODA कविराज को सौंप दिया। तब कल्पना, ये लो, वादे के अनुसार मैं तुम्हें सूरज का SATVAN GHODA सौंपता हूँ। <laughs> और मैं भी अपने वादे के अनुसार तुम्हें सौंपती हूँ मन का घोड़ा मंजू। <laughs> ये वादे का क्या चक्कर है? बांकेलाल, मैं कवि हूँ। मुझे भिन्न भिन्न किस्म की रचनाएँ रचने के लिए कल्पना के घोड़ों पर सवार रहना पड़ता है। कल्पना के घोड़े दौड़ाकर ही मैं उत्कृष्ट रचनाओं की रचना कर पाता हूँ। <laughs> किंतु कल्पना के अन्य घोड़ों में वैसी तीव्रता नहीं है जैसी मंजू में। मैं चाहता था कि कल्पना मंजू को मुझे सौंप दे ताकि मैं मन की गति से उत्कृष्ट रचनाओं के रच को रचकर संसार का सर्वोत्तम कवि बन जाऊँ। <laughs> सूर्य ने छल से सभी शक्तिशाली अश्व प्राप्त किए थे। मैंने आज उसका सबसे शक्तिशाली घोड़ा प्राप्त कर उससे बदला ले लिया। <laughs> तुम्हें अपने अपने मतलब के घोड़ा मिल गए, किंतु मुझे अब मुझे मेरे प्रश्न का उत्तर भी शीघ्रता के साथ मिल जाना चाहिए। ही ही ही। अवश्य बांकेलाल। अरे एकाएक ही चहु और अंधकार कैसे छा गया? ग्रहण के कारण सूर्य अंधकार ग्रस्त हो गया है। ये दोनों घोड़े मुझे दे दो। ही ही ही। अरे अब ये राक्षस कौन है? बहू। मेरा नाम है अंधन। अपने अंधेपन के कारण मैंने संसार की बड़ी ठोकरें खाई हैं। मेरे नैना सावन बांधो, फिर भी मेरा मन प्यासा। बचपन से यही गीत गाकर बड़ा हुआ हूँ। बहू। मैंने नेत्र ज्योति देवी रोशनाई की आराधना की। रोशन तुम्ही से दुनिया, रौनक तुम्ही जहाँ की। हे देवी, कृपया इन अंधे दियों में रोशनियों की बत्ती डालो। बहू। रोशनाई मुझ पर प्रसन्न हुई। वत्स, मैं सूर्य से घना प्रेम करूँ सू, किंतु उसके तेज के कारण मैं उसकी ओर दृष्टि भी नहीं उठा पाती। यदि तुम मुझे सूर्य तक पहुँचा दो तो मैं तुम्हारे अंधे दिनों में दियों में प्रकाश की बत्तियाँ प्रज्वलित कर दूँगी। ही ही ही। अब मेरे पास है मन का घोड़ा मंजू, सूर्य के तेज से रक्षा करने वाला कंबल और सूरज का SATVAN GHODA भी। किंतु इस समय तो सूर्य को ग्रहण लगा हुआ है, ऐसे में सूर्य के निकट जाना अशुभ होगा। ये तो रोशनाई के लिए ही शुभ लग्न है, क्योंकि रोशनाई सारे संसार की नेत्र ज्योतियों का भंडार ले जाकर सूर्य की दे देगी, जिससे उसका अंधकार दूर हो जाएगा और सूर्य प्रसन्न होकर उससे विवाह कर लेगा। <laughs> हुण आपा चलदे पेंगे हिंगे आ।
रोशनाई सूर्य के प्रेम से पागल हो गई, सूर्य के प्रेम में पागल हो गई है। यदि रोशनाई ने ऐसा कर दिया तो सारे संसार के प्राणी अंधे हो जाएँगे, हम भी। उसे रोकना होगा। किंतु अंधन तो मन के घोड़े पर सवार है, उसकी गति को कोई, उसकी गति का कोई सानी नहीं। उसे तो संसार की कोई भी शक्ति नहीं रोक सकती। बहू तभी देखा, तुम लोगों की भूल के कारण कितना बड़ा अनर्थ होने वाला है। किंतु तुम क्यों आ गए? अपने मित्र की रक्षा के लिए। तो अब क्या करें? हमें अंधन का पीछा करना होगा। किंतु पृथ्वी पर चलने के कारण हमारे खुर घिस गए हैं। अब हमें और एक कदम भी चलने की हिम्मत नहीं बची है। घिसे हुए खुरों पर नाल लगाई जाती है। यदि तुम्हारे खुरों में नालें ठोक दी जाए तो उनकी शक्ति पहले जैसी हो जाएगी। किंतु हम सूर्यदेव के घोड़े हैं। सूर्यदेव के प्रचंड ताप में साधारण नाले पिघल जाएँगे, नालें पिघल जाएगी। हमें दिव्य नाल ही लगाई जा सकती है। दिव्य नाल कहाँ मिलेगी, ये तो हमें नहीं पता। जो वस्तु संसार में कहीं पर नहीं मिलती वो एक ही स्थान पर मिल सकती है, कल्पना लोक में। ये वो स्थान है जहाँ सूर्य की रोशनी भी नहीं जा सकती। <laughs> कल्पना लोक वो कहाँ है? हम कल्पना लोक में जाने को तैयार हैं। कल्पना लोक तक पहुँचना हर एक के वश का रोग नहीं। कल्पना के घोड़े पर सवार होकर वहां तक केवल कविराज ही पहुंच सकता है। मेरे घोड़े केवल वही दौड़ा सकता है जिसके पास कुछ भी रचने की उच्च कल्पना क्षमता हो, और ऐसी क्षमता केवल कविराज के ही पास है। <laughs> तो फिर मैं ही जाता हूँ कल्पना लोक। कविराज कल्पना के घोड़े पर सवा हो, सवार हो उड़ चले। नीले नीले अंबर पर उमड़ते उमड़ते मेघों के पीछे, चांद की धरा के नीचे, पाताल सरोवर के किनारे, अश्वों की दिव्य नगरी में नालू नामक अश्वदेव लोह नामक दिव्य धातु को ठोकू नामक औजार से ठोक पीट कर निर्माण करता है अपने अश्वों हेतु दिव्य नालों के लिए, अपने अश्व हेतु दिव्य नालों का कल्पना करते करते कविराज नालू के समक्ष जा पहुंचे। हे नालू देव, कृपया मुझे अट्ठाईस दिव्य नाले देवें। <laughs> अवश्य कविराज। <laughs> उन्हें ठेकनू ठोकने हेतु ठोकू हथौड़ा व कालू नामक किले भी देता हूँ। <laughs> कविराज तुरंत ही वापस लौटा। मैं कल्पना लोक से दिव्य नाले ले आया। <laughs> ठोकू हथौड़े से मैं नाले ठोंक देता हूँ। <laughs> बांकेलाल कविराज एवं कल्पना सूर्य के घोड़ों पर सवार हो गए। तिगड़क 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 तिगड़क। वाह, इन नालों के कारण अब हम दूत वेग से किसी भी सतह पर दौड़ सकते हैं। <laughs> हम अपने मित्र की गंध को सूंघते हुए शीघ्र ही उस तक पहुंच जाएंगे। तिगड़क। उधर अंधन ने दोनों घोड़े एवं कारू का कंबल ले जाकर रोशनाई के सुपुर्द कर दिए। वाह, मैं तुम पर प्रसन्न हुई। अब मैं सूरज को SATVAN GHODA भी भेंट में दूंगी तो उसकी प्रसन्नता दुगनी हो जाएगी। <laughs> ये लो, मैं तुम्हें नेत्र ज्योति प्रदान करती हूँ। <laughs> अब मैं देख सकूँगा। <laughs> किंतु मुझे दिखाई देने लगा, मैं अंधा नहीं रहा। <laughs> आह, अब खुशी तो मनाने दे, रोशनी आते ही मारने लगे। गुर्र। आह, अबे खुशी तो मनाने दे, रोशनी आते ही मारने लगे। गुर्र। दुष्ट राक्षस, ये किसी निर्दोष प्राणी की नेत्र ज्योति है, जो पैदा होने पर उसे ना मिली तो उसका संसार अंधकारमय हो जाएगा। ओ, ये तो अति बलशाली है। ये कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, किंतु हमारी संयुक्त शक्ति इंद्रधनुष का मुकाबला नहीं कर सकता। <laughs> आह, मेरी मृत्यु इंद्रधनुष के प्रहार से ही होनी थी। बहू, नेत्रों की रोशनी मिली तो जीवन ज्योति बुझ गई। बहू, इंद्रधनुष रोशनाई मन के घोड़े पर सवार होकर सूर्य की ओर कूच कर गई है। वो अपने साथ नेत्र ज्योति भंडार भी ले गई है। हा हा हा, मैं चली, मैं चली, देखो प्रेम की गली, मुझे रोके ना कोई, मैं चली, मैं चली। <laughs> हे इंद्रधनुष, मुझसे भूल हुई जो मैंने सूरज का SATVAN GHODA यहाँ लाने की ज़रूरत की, जिससे कि संपूर्ण सृष्टि ही अंधकारमय होकर संकट में पड़ गई। तुम तुरंत जाओ और रोशनाई को रोको। मैं जाता हूँ। रोशनाई की राह रोक ली राहु के अंगरक्षकों ने अंगरक्षकों ने। तू आगे नहीं जा सकती, नेत्र ज्योतियां हमारे सुपुर्द कर दे। <laughs> नहीं, इससे मैं केवल सूर्यदेव का अंधकार दूर करूंगी। मैं सूर्य से प्रेम करती हूँ। तभी सारा अंधकार दूर हो गया। नहीं, ये नहीं हो सकता। आह! मेरे सातों अश्व रथ में वापस आ जुटे तो मेरी गति लौट आई, जिसके कारण मैं राहु की पकड़ से निकल गया। मेरे प्रचंड तेज से राहु के अंगरक्षक मारे गए और राहु भी घबरा कर भाग गया। कृपया मेरा प्रेम निवेदन स्वीकार करें। मुझे तुम्हारा प्रेम निवेदन स्वीकार है, किंतु है सूर्य प्रेमिका, चेहरे से अब तो अपने कंबल हटाइए, जरा मुझको अपनी चांद सी सूरत दिखाइए। क्या तुम ये चाहती हो कि मैं अपनी प्रेमिका का मुख भी ना देख सकूं? ये एक प्रेमी पर जुल्म होगा। बहू। किंतु यदि मैंने मुख से कंबल हटाया तो आपके तीव्र तेज से मेरा मुख जलकर भस्म हो जाएगा। तो फिर जाओ, दूर रहकर मेरी प्रेमिका बनी रहो और अपने कर्तव्य का पालन करती रहो। <laughs> हे सूर्यदेव, कृपया हमें क्षमा करें। मैंने कविराज के साथ मिलकर आपका SATVAN GHODA प्राप्त करने की दुष्टता की। हाँ, एक शाप के कारण हम स्वयं ऐसी चेष्टा नहीं कर सकते थे, अतः इस कार्य में बांकेलाल की मदद ली। कल्पना, मैंने सृष्टि की रक्षा हेतु ही तीव्रतम अश्वों का चुनाव किया था, किंतु तुम्हारी उपयोगिता को देखते हुए मन की गति से दौड़ने वाले मंजू घोड़ों को तुम्हारे लिए छोड़ दिया था।
किंतु अब मेरे प्रश्न का उत्तर भी तो दो कविराज। बांकेलाल, कल्पना लोक में कौन गया? आप कविराज। क्या रवि अर्थात सूर्य वहाँ पहुँच सकता था? नहीं। ओह, मुझे उत्तर मिल गया। तब जलयक्ष के सम्मुख। जहाँ ना पहुँचे रवि, वहाँ कवि कल्पना के घोड़े पर सवार होकर पहुँच जाता है। <laughs> ये तो पापड़ का सही झापड़ है। <laughs> आहा, बाकेलाल मैं कैद मुक्त हो गया। <laughs> क्या तुम कैद मुक्त हो गए? किंतु कैद में तो महाराज विक्रम सिंह है। बहू, बाकेलाल, वो मेरी कैद में है और मैं सरोवर यक्ष की कैद में था। <laughs> सरोवर यक्ष की कैद से छूटने के लिए मुझे उसके सात प्रश्नों के उत्तर देने थे और वो ही प्रश्न थे जो तुमने मुझसे पूछे। हाँ अब मैं तुम्हारे महाराज को स्वतंत्र करता, कर रहा हूँ। <laughs> बांके, मेरे लाल, दे गाल बहुत दिनों से तेरी पुच्ची नहीं लई। <laughs> पुच्च, मोटे, तेरा सत्यानाश, तेरा बेड़ा गर्क, अबे लानती इंसान, इतने दिन जल में रहकर भी डूब कर नहीं मरा। अरे जल, और जलियक्ष के बच्चे, अभी तो तू गायब हो गया, लेकिन तुझे भी देख लूँगा एक दिन। फिर महल में पहुँचते ही बांकेलाल के गले से फंदा खुल गया। हाँ महाराज, आप लौटने में इतनी देर क्यों लगा दी आपने? बहू, वहाँ सरोवर की जल परियों के बीच से आने को मन ही नहीं करता था महारानी स्वर्णलता। <laughs> शुक्र है फंदा खुल गया। मोटा वहाँ जलपरियों के मज़े लूट रहा था और सात प्रश्नों के उत्तर देते देते यहाँ मेरी जान पर आ बनी थी। गुर्र गुर्र, समाप्त। तो चलिए दोस्तों, इस सीरीज़ जो है पूरी, ये यहीं समाप्त होती है, इसके आगे अब एक भी कॉमिक नहीं है, तो वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं।